हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel SRG academy पर। दोस्तों जैसे जैसे कि आपको पता ही है कि हम लोग जो है उत्तर प्रदेश से क्वेश्चन के माध्यम क्वेश्चन के माध्यम से ही UP GK को कवर कर रहे हैं। और जो है उसमें जो भी मतलब जैसे क्वेश्चन से संबंधित जो भी पॉइंट होंगे सभी को जो है मतलब डिटेल से कवर करेंगे। और जो है अब जो जो भी सारे पॉइंट जो लिखने हैं वो नोटबुक में ही लिखें, ठीक है। यानी पेन और जो है पेपर लेके बैठे और सारे पॉइंट भी नोट करने हैं, मतलब सही से जो है कि जो भी ऑप्शन जो है डिटेल से बताया जाए सबको नोट करना है, ठीक है। हम देखते हैं। ऐसे पहला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिला में शिकारा बोट की शुरुआत हुई है? यानी हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिला में शिकारा बोट की शुरुआत हुई है? शिकारा बोट, ठीक है, शिकारा बोट की शुरुआत। अच्छा, ये शिकारा बोट की बात करें तो ये शिकारा बोट जो है जैसे जो जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में जो डल झील जो है तो वहाँ पर देखा होगा जो जैसे बोटें चलती हैं टूरिस्ट के, टूरिस्ट मतलब उसमें जो आके घूमते हैं डल झील का जो मज़ा लेते हैं, तो उसी टाइप से जो है मतलब यहाँ पर प्रयागराज में शिकारा बोट की जो शुरुआत हुई है वो प्रयागराज में हुई है। किसमें? प्रयागराज में। ऐसे शिकारा बोट की शुरुआत। इसके बाद में जैसे वाराणसी की बात करें, वाराणसी, ठीक है, वाराणसी में किस चीज़ का जो है शुरू किया गया है, तो वाराणसी को टेंट सिटी के नाम से भी जानते हैं। टेंट सिटी, टेंट सिटी जो है ये वाराणसी को ही कहा जाता है। इसके बाद में जैसे वाराणसी को घाटों की नगरी के नाम से, घाटों की नगरी, घाटों की नगरी ये वाराणसी को कहा जाता है। वाराणसी को घाटों की नगरी या जो है से टेंट सिटी। और जिससे वाराणसी को हम जानते हैं तो वाराणसी उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी भी है। सांस सांस्कृतिक राजधानी, सांस्कृतिक अगर राजधानी पूछे कि उत्तर प्रदेश कौन सी है तो वाराणसी। जैसे इसका आंसर क्या था? प्रयागराज। प्रयागराज की और अगर हम बात करें तो प्रयागराज में जैसे एक तो शिकारा बोट का आयोजन हुआ है और प्रयागराज में ये बताया था पिछली क्लास में कि एफिल टावर की तर्ज पर, एफिल टावर की तर्ज पर, एफिल टावर की तर्ज पर यहाँ एक टावर विकसित किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। यानी प्रयागराज में एफिल टावर की तर्ज पर जो है वो एक टावर भी विकसित किया जाएगा। इसके बाद जैसे कानपुर, कानपुर की बात करें तो कानपुर में क्या है, कानपुर में जो है, कानपुर में एक तो जैसे दलहन शोध संस्थान, दलहन शोध संस्थान, दलहन शोध संस्थान कहाँ पर है, कानपुर में है। और कानपुर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शहर भी इसको स्थापित किया जा रहा है। गाजीपुर, ठीक है, और जो गाजीपुर जो है ये गाजीपुर वाराणसी मंडल के अंतर्गत आता है, ठीक है। हम लोग दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है, के किस जिला में गिद्ध प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश के किस जिला में गिद्ध प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया? यानी गिद्ध, गिद्धों के संरक्षण को लेके, ठीक है, या इसी को ऐसे पूछ ले जटायु संरक्षण केंद्र, जटायु जो है गिद्ध प्रजनन केंद्र, या जैसे जटायु, जटायु संरक्षण केंद्र, जटायु संरक्षण केंद्र, यानी जटायु संरक्षण केंद्र पूछे या जैसे गिद्ध प्रजनन केंद्र, इसका आंसर क्या होगा? तो ये जो है महाराजगंज, कहाँ पर? महाराजगंज में। और महाराजगंज के से किस जगह पर? तो अगर जगह पूछी जाए तो फरेदा, जगह कौन सी है? महाराजगंज के फरेदा में, यानी महाराजगंज के फरेदा में गिद्ध प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है, गिद्ध प्रजनन केंद्र। ऐसे ये कुशीनगर, कुशीनगर की बात करें तो कुशीनगर में उत्तर प्रदेश की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी स्थापित की गई है, यानी यूपी की पहली, यूपी की पहली ट्रांसजेंडर, ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी स्थापित की गई है, यूनिवर्सिटी स्थापित की गई है, ठीक है, कहाँ पर? कुशीनगर। और कुशीनगर का अगर जैसे जिला मुख्यालय पूछे तो पडरौना करके इसका जिला मुख्यालय, जिला मुख्यालय, ठीक है, ये कहाँ पर है? पडरौना, जिला मुख्यालय पड़रौना है, ठीक है। इसका जैसे बलिया की बात करते हैं तो बलिया जो है, बलिया को बागी ज़िला के नाम जानते हैं, बलिया, ठीक है, इसको बागी ज़िला के नाम जानते हैं, बलिया को बागी ज़िला कहा जाता है। और पूछा था जैसे कि बलिया का शेर, बलिया का शेर किसको कहा जाता है, तो बलिया का जो शेर कहा जाता है ये चित्तू पांडे को, चित्तू पांडे, चित्तू पांडे, ठीक है, चित्तू पांडे को बलिया का शेर कहा जाता है। उसके बाद में जैसे बलिया यूपी का सबसे, उत्तर प्रदेश का अगर जैसे पूछे कि सबसे पूर्वी डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, ठीक है, सबसे पूर्वी, तो जैसे अगर बात करें बलिया पे, ठीक है, बलिया, बलिया जो है, बलिया ये यूपी का सबसे पूर्वी डिस्ट्रिक्ट है, सबसे पूर्वी जिला, ठीक है, यूपी का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है, बलिया। उसके बाद जैसे अगर पूर्वी हो गया, अगर दक्षिणी पूछे, जैसे यूपी का दक्षिणी जिला, यूपी का सबसे दक्षिणी जिला, तो दक्षिणी जिला कौन सा होगा, दक्षिणी जिला जो है ये सोनभद्र, सोनभद्र, दक्षिणी जिला सोनभद्र। अगर जैसे उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी पूछे, यूपी का उत्तरी जिला, यूपी का उत्तरी जिला, उत्तरी जिला कौन सा है, सहारनपुर, सहारनपुर। यूपी का उत्तरी जिला कौन सा है, सहारनपुर। अगर दक्षिणी जिला की बात आए, यूपी का दक्षिणी तो हो ही गया है, ठीक है, अगर इसे उत्तरी हो गया और पश्चिमी जिला की अगर बात करें, पश्चिमी जिला यानी उत्तरी सारण है, पश्चिमी जिला, पश्चिमी अगर जिला पूछे तो यूपी का कौन सा है, शामली, शामली जो है ये यूपी का पश्चिमी जिला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में देश के कितने, यानी देश के कितने रेलवे जोनों का विस्तार है, यानी रेलवे जोनों का विस्तार पूछ रहा है कि यूपी में जो है कितने रेलवे जोनों का विस्तार है, यानी यूपी से कितने रेलवे जोन जो है ये होके गुजरते हैं। तो जैसे ऑप्शन ए जो है दो, या जो है जैसे तीन रेलवे जोन, चार, या ऑप्शन डी जो है पाँच, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, इसका ऑप्शन जो है ऑप्शन डी होगा, पाँच रेलवे जोनों का विस्तार जो है ये उत्तर प्रदेश में है, यानी उत्तर प्रदेश में पाँच रेलवे जोनों का विस्तार है। देखते हैं हम लोग जो है कौन कौन से रेलवे जोन का विस्तार है, पाँच, ठीक है, पाँच कौन कौन से हैं, तो ऐसे यूपी से एक तो इसे जो यूपी में ही स्थित है उसका नाम क्या है, उत्तर मध्य रेलवे। पहले उत्तर रेलवे देखते हैं, पहले कौन सा है, उत्तर रेलवे, उत्तर रेलवे। और उत्तर रेलवे का हेडक्वार्टर वो जो मुख्यालय पता होगा कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में, ठीक है, न्यू दिल्ली में ये उत्तर रेलवे का मुख्यालय है, यानी उत्तर रेलवे का मुख्यालय न्यू दिल्ली। फिर जो है एक उत्तर मध्य रेलवे है, उत्तर मध्य रेलवे, उत्तर मध्य रेलवे, उत्तर मध्य रेलवे इसका जो हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये प्रयागराज में, प्रयागराज, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, प्रयागराज में। इसके बाद में जैसे और एक पूर्वोत्तर करके है, यानी पूरब उत्तर, पूर्वोत्तर करके, पूर्वोत्तर रेलवे जोन, पूर्वोत्तर रेलवे जोन की बात करें तो इसका कहाँ पर है, तो ये गोरखपुर में, गोरखपुर, गोरखपुर में जो है ये पूर्वोत्तर है। एक जो है पूरब मध्य रेलवे है, पूर्व मध्य रेलवे, पूर्व मध्य रेलवे, तो पूर्व मध्य रेलवे इसका कहाँ पर है, पूरब मध्य यानी हाजीपुर बिहार में, तो ये कहाँ पर, हाजीपुर, हाजीपुर में जो है ये पूरब मध्य है। इसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो एक जो है पश्चिम मध्य है, पूरब मध्य, कितने हो गए, उत्तर मध्य, इसके बाद में जो है ये उत्तर मध्य और जो है उत्तर रेलवे, पूर्वोत्तर, पूरब मध्य, इसके बाद में जो है एक पश्चिम मध्य है, पश्चिम मध्य, ठीक है, पश्चिम मध्य ये कहाँ पर है, ये जबलपुर में, जबलपुर, ठीक है। ये जो है रेलवे जोनों का विस्तार है। और इसे जो अगर पूछ ले कि कितने मुख्यालय हैं, ये तो विस्तार है, पाँच, पाँच का विस्तार है, अगर कितने हैं तो जो जैसे यूपी में ही स्थित हैं, तो एक जो है उत्तर मध्य वाला, उत्तर मध्य, ये कहाँ पर, प्रयागराज, ये यूपी में ही स्थित है। और एक जो है ये पूरब, पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर, ठीक है, पूर्वोत्तर ये कहाँ पर, गोरखपुर में, तो ये यूपी में ही दो जोन स्थित हैं, दो मुख्यालय रेलवे जोनों के मुख्यालय यूपी में ही स्थित हैं। और जैसे कितने का विस्तार है तो पाँच का विस्तार है। अगर जैसे हम बात करें कि भारत में कुल कितने रेलवे जोन हैं, तो भारत में कुल कितने रेलवे जोन हैं, उनकी संख्या अठारह है, उनकी संख्या अठारह है, यानी भारत में कुल अठारह हैं। अठारह में अगर नवीनतम पूछ ले कि नवीनतम रेलवे जोन कौन सा है, तो अठारह में जो नवीनतम रेलवे जोन है उसका नाम है जो दक्षिण तटवर्ती रेलवे, दक्षिण तटवर्ती रेलवे, दक्षिण तटवर्ती रेलवे। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूपी का सबसे छोटा पक्षी विहार, यानी उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा पक्षी विहार, तो सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है उत्तर प्रदेश का, ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ए नवाबगंज पक्षी विहार, ठीक है, नवाबगंज। ऑप्शन बी जो है इसका लाख बहोसी पक्षी विहार, ऑप्शन सी पटना पक्षी विहार और डी जो है ये सेखा पक्षी विहार, सबसे छोटा पक्षी विहार। सबसे छोटा पक्षी विहार की बात करें तो ये सेखा पक्षी विहार है। यूपी का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है? सेखा पक्षी विहार। और सेखा पक्षी विहार अगर पूछा जाए ये कहाँ पर स्थित है, तो सेखा पक्षी विहार ये अलीगढ़ में है। अलीगढ़, सेखा पक्षी विहार कहाँ पर है? तो ये अलीगढ़ में है, अलीगढ़ में स्थित है, अलीगढ़। और ये पता होना चाहिए, जैसे अगर इसका पूछे कि क्षेत्रफल कितना है, यानी कितने वर्ग किलोमीटर में ये फैला है सेखा, तो ये दशमलव चार जीरो, दशमलव चार जीरो वर्ग किलोमीटर में है, दशमलव चार जीरो वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। इसके बाद जैसे पटना, अगर पटना के क्षेत्रफल की बात की जाए तो जो है पटना का जो है क्षेत्रफल एक दशमलव एक करके, एक दशमलव एक वर्ग किलोमीटर ये पटना का है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है लाख बहोसी पक्षी विहार। अगर लाख बहोसी पक्षी विहार की हम बात करें तो लाख बहोसी पक्षी विहार जो है ये यूपी का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, यूपी का सबसे बड़ा पक्षी विहार, यूपी का सबसे बड़ा पक्षी विहार जो है वो यही है, लाख बहोसी पक्षी विहार। इसका अगर क्षेत्रफल की बात करें तो जैसे किसी बुक में जो है ये 80 से 88 किलोमीटर, ठीक है, 80 से 88 वर्ग किलोमीटर, वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। और जैसे नवाबगंज, ये यूपी का पहला पक्षी विहार है, ये जो है पहला पक्षी विहार, यूपी का पहला पक्षी विहार जो है ये नवाबगंज। अगर नवाबगंज की इसकी स्थापना पूछे तो उन्नीस सौ चौरासी, नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूपी के किस जगह पर नौचंदी मेला लगता है? यानी उत्तर प्रदेश में किस जगह पर जो है नौचंदी का मेला लगता है, ठीक है, नौचंदी का मेला। तो नौचंदी का मेला, ऑप्शन ए मेरठ, बी जो है आगरा, या ऐसे बलिया में लगता है, ऑप्शन डी जो है ये सहारनपुर। तो नौचंदी का मेला, हालांकि नौचंदी के मेले को हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम एकता मेला के नाम से भी जानते हैं। और ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये मेरठ में। ये कहाँ पर? मेरठ में। यानी नौचंदी मेला का आयोजन कहाँ पर होता है? मेरठ में। इसे हिंदू मुस्लिम जो एकता का मेले के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद जैसे जो मेरठ की बात करें तो मेरठ में जो है एक सरधना, सरधना मेला भी लगता है। सरधना मेला, सरधना मेला का आयोजन कहाँ पर होता है? मेरठ में ही होता है। सरधना मेला का आयोजन मेरठ में। इसके बाद में जैसे मेरठ जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कैंची के लिए, ठीक है। कैंची जो है कहाँ पर? तो ये मेरठ ही प्रसिद्ध है। और मेरठ मंडल भी है। मेरठ मंडल में कितने डिस्ट्रिक्ट आते हैं? तो छः डिस्ट्रिक्ट आते हैं। इसके बाद जैसे आगरा की बात करें तो आगरा, जैसे आगरा में कौन-कौन से मेले लगते हैं? आगरा में जो है एक कैलाश मेला लगता है, कैलाश मेला ये आगरा में लगता है। कैलाश मेला एक जो है इसे बटेश्वर मेला है, बटेश्वर पशु मेला, पशुओं का है बटेश्वर मेला, ठीक है। ये किसका है? पशुओं का है, बटेश्वर पशुओं का ये मेला लगता है। इसके बाद जैसे बलिया की बात करें तो बलिया में ददरी मेला लगता है। कौन सा? ददरी, ये भी पशु मेला है, ददरी पशु मेला कहाँ पर? बलिया। और बलिया के बारे में भी बताता कि यह सबसे पूर्वी जिला है। जैसे सहारनपुर, सहारनपुर में भी एक फेमस है शाकंभरी देवी, शाकंभरी, शाकंभरी देवी, ठीक है। ये मेला कहाँ पे लगता है? सहारनपुर। और सहारनपुर जो है ये यूपी का सबसे उत्तरी जिला भी है, सहारनपुर यूपी का सबसे उत्तरी जिला भी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा नृत्य पुत्र के जन्म के समय मतलब आयोजन किया जाता है, यानी कौन सा नृत्य जो है पुत्र के जन्म के समय जो है किया जाता है, पुत्र के जन्म के समय, ठीक है। ऑप्शन ए जो है चरकुला नृत्य, या जो है सहरा नृत्य, सी जो है ख्याल, या जो है जोगनी। यानी जब पुत्र का जन्म होता है तो कौन सा नृत्य क्या आता है? तो चारों अगर ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे जो है जो ख्याल नृत्य जो है, ख्याल, इसका ऑप्शन होगा ख्याल नृत्य। यानी ख्याल नृत्य जो है ये पुत्र के जन्म पर होता है, ख्याल नृत्य पुत्र के जन्म पर जो है ये ख्याल नृत्य होता है। ऐसे और ये ख्याल नृत्य ये कहाँ पर होता है? तो ये बुंदेलखंड में ख्याल नृत्य। और ये सहरा भी, सहरा नृत्य जो है ये भी बुंदेलखंड का है। ये दोनों कहाँ के हैं? बुंदेलखंड के, बुंदेलखंड के। और पता ही होगा कि बुंदेलखंड में जो है जो ज़िले कितने पाए जाते हैं, वैसे जो यूपी में भी बुंदेलखंड का एरिया पड़ता है और जो है एमपी में भी, तो टोटल चौदह डिस्ट्रिक्ट हैं। लेकिन अगर यूपी के ज़िले की बात करें बुंदेलखंड में तो सात हैं बुंदेलखंड में। इसके अलावा भी और मतलब जैसे यहाँ पर जो नृत्य वगैरह होते हैं, और कौन कौन से नृत्य होते हैं? एक तो ये जैसे सहरा फसल का टाइप है, ख्याल नृत्य पुत्र के जन्म पर। उसके बाद जैसे धुरिया होता है यहीं पे, धुरिया, एक देवी नृत्य, देवी नृत्य, एक दीप नृत्य, दीप, पाई नृत्य, ये सारे जो है यहीं पर होते हैं बुंदेलखंड में। अच्छा जोगिनी पूछे, ठीक है, जोगिनी, ये जोगिनी नृत्य कहाँ का है? तो जोगिनी नृत्य जो है ये अवध का है, अवध, अवध क्षेत्र पता ही होगा, अयोध्या और इसे लखनऊ, अयोध्या लखनऊ जो अम्बेडकर नगर बाराबंकी, ये वाला क्षेत्र अवध कहलाता है। तो जोगनी अवध का। यहीं पर कलाबाजी भी होता है, कलाबाजी, ठीक है, कलाबाजी जो नृत्य जो है वो भी यहीं पे होता है। चरकुला की बात करें, चरकुला किस क्षेत्र का है? तो चरकुला ये ब्रज का है, ब्रज क्षेत्र में, ब्रज क्षेत्र, ब्रज क्षेत्र में क्या होता है? चरकुला नृत्य होता है। इसके अलावा भी जैसे यहाँ पे रास नृत्य, ब्रज में जो है रास नृत्य, रास नृत्य, या ऐसे पूछे रसिक नृत्य, रसिक नृत्य, एक झूला नृत्य, और ब्रज का कौन सा है? झूला, झूला नृत्य, ठीक है, झूला नृत्य, रास नृत्य, रसिक नृत्य। और जैसे चरकुला क्वेश्चन इस टाइप से आता है कि ऐसा कौन सा नृत्य है जिसमें महिलाएँ, ऐसा कौन सा नृत्य है जिसमें महिलाएँ जो है जो रथ का पहिया सर पर रखकर और उसमें दीपकों की संख्या होती है 108, यानी रथ के पहिया पर 108 दीपक रख के और फिर जो है इसमें नृत्य करती हैं। तो इसमें यही है कि रथ के पहिया पर, रथ के पहिया पर जो है 108 दीपक रख के, 108 दीप रखकर ये होता है चरकुला। काफ़ी जो इंपॉर्टेंट है ये ब्रज क्षेत्र का काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऐसे तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? ठीक है, तुलसीदास, ऑप्शन है राजापुर, राजापुर ग्राम में, दूसरा जो है कालपी ग्राम, या जैसे लहरपुर गांव, या पटियाली गांव। ठीक है, तुलसीदास का जन्म पूछा है, तुलसीदास का जन्म जो है ये कहाँ पर हुआ था? तो तुलसीदास का जन्म जो है ये राजापुर ग्राम में हुआ था, राजापुर ग्राम में। अच्छा, राजापुर ग्राम ये कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है चित्रकूट में, चित्रकूट, ठीक है, चित्रकूट में राजापुर ग्राम पड़ता है, यानी राजापुर ग्राम जो है ये चित्रकूट में पड़ता है। उसके बाद में ऐसे बात करें ये कालपी, कालपी ये जगह कहाँ पड़ती है? ये जालौन में, कालपी जालौन। और यहाँ पर अगर पूछे किसका जन्म है तो कालपी जालौन में किसका जन्म है? तो कालपी जालौन यहाँ पर बीरबल का है, बीरबल का जन्म, बीरबल, बीरबल का जन्म जो है ये कालपी जालौन है, यानी बीरबल का जन्म कालपी जालौन। इसके बाद में जैसे बात करें ये लहरपुर, और लहरपुर ये गांव कहाँ पड़ता है? तो सीतापुर में, सीतापुर, सीतापुर में ये लहरपुर गांव पड़ता है। और सीतापुर में ये लहरपुर गांव पड़ता है। और लहरपुर गांव में किसका जन्म है? तो लहरपुर गांव में जो जन्म जो है ये टोडरमल का, राजा टोडरमल, राजा टोडरमल का जन्म जो है ये सीतापुर गांव में, और ये मतलब सीतापुर में जो है लहरपुर गांव में होता है। किसका? टोडरमल। अच्छा, ये टोडरमल कौन है? तो टोडरमल जो है अकबर के जो, अकबर के जो भू राजस्व व्यवस्था थी वो इन्हीं के अंडर में थी। जो शेरशाह सूरी के टाइम पर भी इन्होंने काम किया है, ये शेरशाह सूरी के भी समकालीन थे। और एक और इसका ऑप्शन है जैसे पटियाली, तो पटियाली कासगंज, ये कहाँ पर पड़ता है? कासगंज में पड़ता है, पटियाली कासगंज, ठीक है। तो ये पटियाली कासगंज जो है यहाँ पर किसका जन्म है? तो यहाँ पर ये जो है अमीर खुसरो का जन्म है, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो का जन्म जो है ये पटियाली कासगंज, ठीक है, पटियाली कासगंज में किसका जन्म है? ये अमीर खुसरो का। अगर पूछे जैसे अमीर खुसरो का जन्म तो 1225 में हुआ था और तिरपन में जो है इनका मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन करते हैं हम। अगला क्वेश्चन है कि यूपी के किस जिला को धान का कटोरा कहा जाता है? यूपी के किस जिला को धान का कटोरा, धान का कटोरा, ठीक है, धान का कटोरा जो है किस जिला को कहा जाता है? तो किस जिला को धान का कटोरा, तो ये जो है ऑप्शन है जैसे प्रयागराज, बी चंदौली, सी कानपुर और डी जो है प्रतापगढ़। मतलब सर्वाधिक जो है धान कहाँ पर होती है? तो इसका ऑप्शन होगा चंदौली, यानी यूपी में सर्वाधिक धान जो है ये चंदौली में होती है। सर्वाधिक धान का उत्पादन जो है ये चंदौली में, तो चंदौली ज़िले को जो है ये धान के कटोरा के नाम से हम जानते हैं, यानी चंदौली को धान के कटोरा भी कहा जाता है। जैसे अगर प्रतापगढ़ की बात करें तो प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ किस लिए फेमस है? तो प्रतापगढ़ ये आंवला के लिए फेमस है, आंवला, ठीक है, आंवला के लिए फेमस कौन सा है? तो प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ में सर्वाधिक मात्रा में आंवला पाया जाता है प्रतापगढ़ में। इसके बाद में जो है जैसे प्रतापगढ़, और पूछा जैसे प्रतापगढ़ किस मंडल के अंतर्गत आता है, तो प्रतापगढ़ किसके? प्रयागराज मंडल के अंतर्गत, प्रयागराज मंडल के अंतर्गत। और उसके बाद में जैसे कृषि से संबंधित प्रतापगढ़ में का, प्रतापगढ़ में कृषि से संबंधित काफ़ी यंत्र भी बनाए जाते हैं। इसके बाद जैसे प्रयागराज, प्रयागराज के बारे में तो आपको पता ही है कि जैसे यूपी में सबसे अधिक जो अगर आबादी पूछे कहाँ की है, सर्वाधिक आबादी यूपी में, सर्वाधिक आबादी, सर्वाधिक आबादी प्रयागराज में। दूसरा क्या है कि सबसे अधिक ग्रामीण, सर्वाधिक ग्रामीण आबादी, सर्वाधिक ग्रामीण आबादी ये भी कहाँ पर? प्रयागराज। सर्वाधिक ग्रामीण आबादी प्रयागराज। इसके बाद में जो है जैसे प्रयागराज अगर पूछे कि जैसे इसमें कौन-कौन से ज़िले आते हैं, तो प्रयागराज में जो है कौन-कौन से ज़िले आते हैं, तो एक तो प्रयागराज जो प्रयागराज मंडल है, एक तो प्रयागराज, इसके बाद में जो है प्रयागराज के बाद में कौशाम्बी आता है इसी में, कौशाम्बी, और कौशाम्बी के बाद में जो है इसमें फतेहपुर भी आता है, फतेहपुर, और फतेहपुर के बाद में जो है इसमें प्रतापगढ़, प्रतापगढ़, तो ये जो है इसमें प्रयागराज में शामिल है, यानी प्रयागराज, कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़। इसके बाद में जैसे अगर पूछे कानपुर, ठीक है, तो कानपुर किसके लिए फेमस है? एक तो कानपुर में सबसे कम बात करें, जैसे सर्वाधिक महिला साक्षरता पूछे, सर्वाधिक महिला साक्षरता, सर्वाधिक महिला साक्षरता, ठीक है, सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ की है? तो ये कानपुर की ही है। इसके बाद में जैसे कानपुर टेक्सटाइल के लिए फेमस है, टेक्सटाइल के लिए, टेक्सटाइल, ठीक है, यानी कपड़ों के लिए जो है कानपुर फेमस है। इसके बाद में अगर चर्म अनुसंधान पूछ ले, चमड़ा वाला, चमड़ा अनुसंधान, ये भी कहाँ पर है? कानपुर में। इसके बाद में जो है कानपुर में, और इसके अलावा जैसे दलहन शोध संस्थान, दलहन शोध संस्थान, यानी दलहन शोध संस्थान जो है ये भी कहाँ पर है? तो ये भी जो है कानपुर में ही स्थित है, दलहन शोध संस्थान। और दलहन शोध संस्थान है, और यहाँ पर एक कैंसर भी संस्थान बनाया गया है, कैंसर संस्थान। अगर कैंसर संस्थान पूछे तो ये भी कहाँ पर है? कानपुर में, ठीक है। और जैसे ये तो धान का कटोरा अगर पूछे यूपी में सबसे अधिक, यूपी में सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन कहाँ पर होता है? तो गोरखपुर आंसर होगा, यानी यूपी में सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन गोरखपुर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इससे अगला क्वेश्चन है कि यूपी के किस जिला में जवाहर नक्षत्र शाला स्थित है? यूपी के किस जिला में जवाहर नक्षत्र शाला, ठीक है, जवाहर नक्षत्र शाला, यानी यूपी के किस जिला में जवाहर नक्षत्र शाला। अगर इसे बात करें option A Prayagraj, option B Rampur, या ऐसे लखनऊ में या गोरखपुर में जवाहर नक्षत्रशाला। तो यूपी में चार हैं, यूपी में चार जवाहर नक्षत्र शाला हैं, ठीक है, कितनी है? चार, यानी जवाहर नक्षत्रशाला यूपी में चार हैं। इसका आंसर क्या होगा? जवाहर की बात है तो ये प्रयागराज, यानी इसका आंसर क्या होगा? प्रयागराज। जवाहर नक्षत्रशाला कहाँ पर है? तो ये प्रयागराज में है। इसके बाद में ऐसे हम बात करें प्रयागराज में जवाहर नक्षत्रशाला है, गोरखपुर में भी एक है, तो गोरखपुर में कौन सी है? वीर बहादुर सिंह, वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला, ठीक है, वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला, वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला कहाँ पर है? तो ये गोरखपुर में। और प्रयागराज में जवाहर। जैसे रामपुर, रामपुर में भी काफ़ी पूछा जाता है कि रामपुर में कौन सी नक्षत्रशाला है, तो रामपुर में आर्यभट्ट नक्षत्रशाला, आर्यभट्ट, आर्यभट्ट नक्षत्रशाला, नक्षत्र, आर्यभट्ट नक्षत्रशाला, ठीक है, ये कहाँ पर है? तो ये रामपुर में है। जैसे एक और है, तीन हो गई, एक जो है लखनऊ में। अगर लखनऊ में पूछे कौन सी है, तो लखनऊ में जो स्थित है उसका नाम है इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला, यानी लखनऊ में इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला, ठीक है। पूछ ले कि इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला ये कहाँ पे स्थित है, तो लखनऊ में। तो क्या बताया कि यूपी में कितनी नक्षत्रशाला हैं? चार, ठीक है। जवाहर नक्षत्रशाला प्रयागराज में, गोरखपुर नक्षत्रशाला गोरखपुर में कौन सी है? तो वीर बहादुर सिंह नक्षत्रशाला है। रामपुर में कौन सी है? तो आर्यभट्ट नक्षत्रशाला, ठीक है। लखनऊ, लखनऊ में कौन सी है? इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला लखनऊ में, ठीक है। और इसे गोरखपुर बताया था कि गोरखपुर में सर्वाधिक बारिश अगर पूछे, सर्वाधिक बरसात, सर्वाधिक बरसात कहाँ पर होती है? तो गोरखपुर में ही होती है। इसके बाद में सर्वाधिक बरसात और सर्वाधिक मात्रा में गेहूं का उत्पादन, सर्वाधिक मात्रा में गेहूं का उत्पादन, ठीक है, गेहूं का उत्पादन ये भी कहाँ पर? तो ये प्रयागराज में, वो गोरखपुर में, ठीक है, ये भी गोरखपुर में, यानी सर्वाधिक बरसात गोरखपुर में, सर्वाधिक मात्रा में गेहूं का उत्पादन गोरखपुर में। अच्छा, सर्वाधिक बरसात गोरखपुर में, तो सबसे कम कहाँ पर होगी? सबसे कम बरसात जो है ये मथुरा में होती है। सबसे कम बरसात जो है मथुरा में, यानी उत्तर प्रदेश में सबसे कम बरसात मथुरा में, सबसे अधिक कहाँ पर? गोरखपुर में, सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन गोरखपुर, ठीक है। और इसे रामपुर जो है, रामपुर को हम जो जिसे चाकू, यहाँ के क्या प्रसिद्ध हैं? चाकुओं के लिए भी रामपुर, रामपुर में जो है ये चाकू प्रसिद्ध हैं। पूछ ले चाकू जो है ये कहाँ के प्रसिद्ध हैं? तो ये रामपुर के, रामपुर में चाकू प्रसिद्ध हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यूपी के किस जिला में सहरिया जनजाति निवास करती है? यूपी के किस जिला में सहरिया जनजाति, ठीक है, सहरिया जनजाति जो है यूपी के किस जिला में निवास करती है? तो सहरिया जनजाति, अगर जनजाति की बात करें तो यूपी में वर्तमान समय में जो है, यूपी में वर्तमान समय में बारह जनजाति हैं, वर्तमान समय में बारह जनजाति हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में इसमें पाँच थी, उन्नीस सौ सड़सठ से पहले पाँच थी, उसके बाद में ऐसे उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में यूपी में पाँच जनजाति थी, पाँच जनजाति उन्नीस सौ सड़सठ में थी। और फिर जब सन दो हज़ार में जब उत्तराखंड यूपी से अलग हो जाता है, तो अलग हो जाने के बाद में जो है तीन उधर चली जाती हैं, इधर बचती हैं दो, ठीक है, तो इधर बचती हैं दो। इसके बाद में सन दो हज़ार में, सन दो हज़ार, सन दो हज़ार तीन में, सन दो हज़ार तीन में जो है फिर यहाँ पे दस और जोड़े जाते, दस और जोड़ी जाती हैं, तो दस और दो यहाँ पर पहले बचती हैं दो हज़ार में, तो यहाँ पर टोटल कितनी हो जाती हैं, यहाँ पर जो है बारह। अगर वर्तमान की बात करें तो बारह हैं यूपी में जनजातियाँ। अब जैसे क्वेश्चन क्या है हमारा, यूपी में सहरिया जनजाति, सहरिया जनजाति कहाँ पर निवास करती है? सहरिया जनजाति, तो सहरिया जनजाति जो है ये ललितपुर में, कहाँ पर? तो ललितपुर में, यानी सहरिया जनजाति जो है यूपी में कहाँ निवास करती है? तो ललितपुर में निवास करती है। इसके बाद में जैसे बात करें, ललितपुर में सहरिया जनजाति निवास करती है, और ललितपुर में ही बताया था कि यूरेनियम, यूरेनियम, यूरेनियम कहाँ पर पाया जाता है? तो सर्वाधिक मात्रा में यूरेनियम यूपी में जो है यहीं पर पाया जाता है। इसके बाद में इसे प्लेटिनम करके, प्लेटिनम, प्लेटिनम ये कहाँ पर पाया जाता है? तो प्लेटिनम जो है ये भी ललितपुर में। इसके बाद में राक फास्फेट, राक फास्फेट। और राख फास्फेट भी कहाँ पर पाया जाता है? तो ललितपुर में। इसके बाद में और इसे तांबा, सर्वाधिक तांबा, सर्वाधिक तांबा अगर पूछे तो कहाँ पर पाया जाता है? तो सर्वाधिक तांबे की मात्रा जो है ये भी ललितपुर में ही पाया जाता है। इसके बाद जैसे बिजनौर की बात करें, बिजनौर में भी एक जनजाति निवास करती है। बिजनौर में कौन सी जनजाति है? तो ये बुक्सा या भोक्सा, बुक्सा या भोक्सा करके, बुक्सा या भोक्सा, बुक्सा या भोक्सा जनजाति कहाँ की है? बिजनौर की। बुक्सा या भोक्सा जनजाति बिजनौर में निवास करती है, ठीक है। और इसके बाद में इसे सोनभद्र, सोनभद्र में जो है यूपी में काफ़ी जनजाति निवास करती हैं। सोनभद्र में काफ़ी जनजाति है। ऐसे सोनभद्र में कौन कौन सी हैं? तो सोनभद्र में एक जैसे सहरिया इधर है तो पहरिया जनजाति, पहरिया, पहरिया, बैगा पूछे बैगा जनजाति कहाँ पर है? वो भी यहीं पर है। उसके बाद में ऐसे एक पुनिया करके, बैगा पुनिया जनजाति, ये भी पुनिया जनजाति कहाँ की है? सोनभद्र की है। और उसके बाद में जो है पुनिया जनजाति, इसके बाद में जो है और एक अंग नाम से जनजाति जो है ये भी कहाँ की है? सोनभद्र में। और सोनभद्र की बात करें तो सोनभद्र में सबसे अधिक एसटी।